Patna High Court के एकल पीठ जस्टिस संदीप कुमार ने तीखी टिप्पणी करते हुए कहा है कि शराबबंदी के माफिया और सिंडिकेट अब तक पकड़े क्यों नहीं जा रहे हैं। बुधवार 19 जनवरी को एकल पीठ में आवेदक गंगाराम की अग्रिम जमानत की सुनवाई चल रही थी। हमारे कानूनी संवाददाता ने जानकारी दी है कि जस्टिस संदीप कुमार ने संबंधित आईजी को 10 दिनों के अंदर जवाब देने का आदेश दिया है। जस्टिस संदीप इस बात पर आश्चर्य कर रहे थे कि खुद आवेदक गंगाराम और इस तरह के कई लोग शराब मामले में एक साल में पुलिस से बचते हुए अग्रिम जमानत मांग रहे थे और इस बीच पुलिस उनकी गिरफ्तारी नहीं कर सकी। दिन भर के न्यूज़ के अपडेट के लिए बने रहे आप हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को फॉलो नहीं किया है और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी फॉलो और सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।